जैसे कि दोस्तों हम लोग को पता था कि इंटरमीडिएट का रिजल्ट बिहार बोर्ड ने जारी कर दिया है और जो भी स्टूडेंट अपने नंबर से संतुष्ट नहीं थे वो अपना स्क्रूटनी का भी ऑनलाइन एप्लीकेशन ऑलरेडी कर चुके हैं। बट नया एक न्यूज़ निकल कर आ रहा है कि इंटरमीडिएट का जो सन 21 से 23 का एडमिशन होने वाला है रिजल्ट के बाद, वो उसका जो डेट है जो जारी कर दिया गया है। कहाँ से एडमिशन होगा, कैसे एडमिशन होगा, नोटिफिकेशन कहाँ से मिला है और कैसे आपको नोटिफिकेशन पढ़ना है, टोटल आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले दोस्तों मैं उस न्यूज़ पे जाऊंगा जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको डायरेक्ट इस न्यूज़ पे आ जाना है। देखिए लिखा गया इंटरमीडिएट सन 21 से 23 में एडमिशन के लिए OFFS के माध्यम से होगा ऑनलाइन आवेदन, नोटिफिकेशन बहुत ही जल्द। चलिए आइए देख लेते हैं एक एक पॉइंट को। ठीक, सबसे पहले यहाँ लिखा गया है कि पटना मैट्रिक परीक्षा वार्षिक परीक्षा 2021 के परिणाम के बाद अब बिहार बोर्ड यानी BSEB की ओर से इंटर में एडमिशन की प्रक्रिया बहुत ही जल्द शुरू की जाएगी। इस तारीख से आवेदन की प्रक्रिया शुरू। तो कब से? तो BSEB के अधिकारी ने बताया कि उम्मीद बताई जा रही है कि अप्रैल के लास्ट या मई के प्रथम माह, मई के प्रथम वीक यहाँ होना चाहिए इंटर के एडमिशन के लिए OFFS के माध्यम से ऑनलाइन अप्लाई शुरू की जाएगी। तो इतना तो पता चल गया है कहाँ से एडमिशन होगा, तो OFFS के वेबसाइट से। ठीक है, अभी स्क्रूटनी के लिए ऑनलाइन अप्लाई किए जा रहे हैं। तो देखिए अभी मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2021 के परिणाम के असंतुष्ट विद्यार्थियों से स्क्रूटनी के आवेदन किए जा रहे हैं। बता दें कि ऑनलाइन आवेदन के आधार पर विद्यार्थियों की कॉपी की जांच की जाएगी। ठीक है, और भी पॉइंट एक दो बच जाता है यहाँ पे। इसके बाद इंटर में एडमिशन के लिए ऑनलाइन अप्लाई प्रक्रिया की शुरू की जाएगी। कट ऑफ मार्क्स की जा रहा है तैयारी। अब देखिए यहाँ से बात हो रही है कि कट ऑफ मार्क्स की तैयारी की जा रही है। बता दें कि स्कूल या कॉलेज के श्रेणियों के हिसाब से कट ऑफ मार्क तैयारी किए जा रहे हैं। इसके लिए तमाम स्कूल एवं कॉलेजों में मंथन जारी है। बिहार बोर्ड यानी BSEB के द्वारा एडमिशन की प्रक्रिया शुरू करने के साथ ही तमाम स्कूल या कॉलेज में साइंस, कॉमर्स या आर्ट्स संकाय में एडमिशन के लिए तय किए गए कट ऑफ मार्क्स की जानकारी दे दी जाएगी। पूरी जानकारी लेकर ही ऑनलाइन आवेदन करें। ठीक है, तो जैसे ही जानकारी मिलता है दोस्तों मैं ज़रूर आपको एक वीडियो के सहारे में आपको यहाँ से जानकारी दे दूँगा।